NEET वालों तैयार हो जाओ, मैं आपके लिए लेके आ गया हूं मेरा most wanted series, जो कि मेरा फेवरेट और सक्सेसफुल प्रोग्राम है, जो कि Chemistry को 45 डेज में कंप्लीट कर देगा। और जानते हो बच्चों, 45 डेज में कंप्लीट ही नहीं कर देगा, आपको फुल मार्क्स दिला देगा। ये it is not a crash course, it is a crack course. और लास्ट ईयर का भी आपको याद होगा, 45 में से 37 क्वेश्चंस डायरेक्टली इन 45 डेज में से आए थे। और इस बार तो ये लाइव लेके आ रहा हूं मैं आपके लिए। और एक सबसे इंपॉर्टेंट और बहुत इंपॉर्टेंट बात कि मैं इस बार आपको कंप्लीट Chemistry 45 डेज में फ्री पढ़ाऊंगा, फ्री, प्योर फ्री, सबके लिए, जो अफोर्ड कर सकते हैं उनके लिए भी और जो अफोर्ड नहीं कर सकते थे उनके लिए भी। तो कंप्लीट फ्री पढ़ाऊंगा आपको YouTube के ऊपर। और परसों से एक स्टार्ट हो रहा है, मंडे से स्टार्ट हो रहा है, इलेवन ओ क्लॉक Chemistry की क्लास होगी मंडे को। और ये जो डेट आप याद कर लीजिए, इस डेट को फीड कर लीजिए बच्चों कि 18 जैन इलेवन ओ क्लॉक Chemistry आपके लिए मैं लेके आ रहा हूं। और बताइए, आप सोच रहे होंगे कैसे हो पाएगा ये, तो इसका पूरा प्लान है मेरे पास जो मैंने आपके लिए रेडी कर लिया है। देखिए बच्चों, ये देखिए, ये मोस्ट वांटेड 45 डेज का पूरा Chemistry कैसे कराना है मुझे उसका प्लान सुन लीजिए। जैसे देखिए, day 1 mole concept and oxidation number, जिसमें से हमेशा एक क्वेश्चन आता है, आप जानते हो। इस बार भी एक क्वेश्चन आया था लिथियम वाला, आपको याद होगा, लिथियम में नंबर ऑफ एटम्स पूछे थे आपको, जो एनसीईआरटी का बैक एक्सरसाइज का एक क्वेश्चन था। इसी तरह से ऑक्सीडेशन नंबर तक का काम अपन डे 1 को कंप्लीट करेंगे। उसके बाद आएगा balancing of redox reactions and equivalent mass, जिनमें से भी एक क्वेश्चन आने के चांस होते हैं। और देखिए नेक्स्ट देखिए बच्चों, concentration terms and equivalent concept. Equivalent concept जानते हैं ना आप, मोल कॉन्सेप्ट के ओवर इसके क्या एडवांटेजेस हैं, मैं आपको सिखाऊंगा कि किस तरह से विदाउट बैलेंसिंग रिएक्शन हम क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाएंगे। तो मोल कॉन्सेप्ट के ओवर इसके काफी बड़े एडवांटेजेस हैं, तो मैं आपको ये क्लियर करके दूंगा। और फाइनली कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज। तो ये चार जो लेक्चर्स हैं इनमें से कम से कम 3 और ज्यादा से ज्यादा 4 से 5 क्वेश्चन तक आते हैं। तो 3 क्वेश्चन मान लेते हैं अपन, इन 4 वीडियोज से अपन क्या करेंगे, 3 क्वेश्चंस ग्रैब कर लेंगे हम लोग, समझ रहे हैं ना बाद में। और देखिए मैंने चेंज किया है, एकदम बोर नहीं हो पाए तो फिजिकल कराने के तुरंत बाद मैंने क्या लिया है, ऑर्गेनिक लिया है, nomenclature, structural isomerism and stereo isomerism, जो कि एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है जीओसी का, नॉमेनक्लेचर, आइसोमेरिज्म, जिनमें से 2 क्वेश्चन तो 100% आते हैं, तो इसको भी अपन कंप्लीट करेंगे। और उसके बाद देखिए छोटे छोटे टॉपिक जो कोई नहीं कराता है, लेकिन मैंने उनको भी आपके लिए कंप्लीट लिया है। Polymers and chemistry in everyday life, then biomolecules and metallurgy, जिनमें से भी क्वेश्चंस आने की पॉसिबिलिटी हमेशा रहती है, तो इन छोटे टॉपिक्स को हमें बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करना है। नेक्स्ट देखिए बच्चों, उसके बाद जस्ट फिर अपना फ्लेवर चेंज करते हैं, इस बार हम आते हैं इनऑर्गेनिक Chemistry पे। तो देखिए पीरियोडिक टेबल एंड पीरियोडिसिटी 2 लेक्चर्स में होगा, S block elements and hydrogen एक लेक्चर और लेंगे अपन। उसके बाद solid state and states of matter, thermochemistry, thermodynamics, structure of atom, structure of atom second, ये सब लेंगे। और 17 डे तक आते आते फिजिकल का एक और पार्ट अपना कंप्लीट हो जाएगा। और उसके बाद वापस से ऑर्गेनिक स्टार्ट हो रही है। देखिए बच्चों, general effects of organic chemistry, Resonance effect, inductive effect, hyper conjugation, जो कि आप लोगों को बहुत प्रॉब्लम करते हैं, मैं आपको चुटकी बजाते हुए उनको सॉल्व करा दूंगा और कैसे मार्क्स दिलाता हूं वो आप देखना बच्चों, ठीक है। तो आगे देखिए, डे 18 के बाद day 19, 20, 21, general effects of organic chemistry, acidic strength, basic strength. आपने ऐसा कोई neet का पेपर नहीं देखा होगा जिसमें दो क्वेश्चन एसिडिक या बेसिक स्ट्रेंथ के नहीं होते हैं। तो मैं आपको इन दो वीडियोस में इतना क्लियर करा दूंगा और जो एग्जांपल मैं दूंगा गारंटी होगी मेरी, उसी में से क्वेश्चंस आएंगे। तो बच्चों बस आपको उसके लिए रेडी रहना है। उसके बाद देखिए बच्चों, फिर मैं आपका फ्लेवर चेंज कर रहा हूं, सरफेस Chemistry, एनवायरमेंटल Chemistry, मैं कोई भी टॉपिक अवॉइड नहीं कर रहा हूं, ठीक है। आफ्टर that फिर फिजिकल पे आ गए हैं, equilibrium, acid base theory, buffer solution, तीन क्लास मैंने इक्विलिब्रियम के लिए लिए जिसमें से हमेशा neet में तीन क्वेश्चन आते हैं, देखा है ना आपने। तो बस एकदम रेडी हो जाइए। और उसके बाद chemical kinetic, rate of reaction, order of reaction, rate constant, Arrhenius equation, दो क्वेश्चन आपको इसमें से मिलेंगे और ट्वेल्थ का ये पार्ट जो है वो कंप्लीट होगा। तो फिजिकल लेने के बाद मैं एक बार फिर वापस आता हूं ऑर्गेनिक Chemistry पे। 28, 29, 30, 31, इस बार अपन पूरी ऑर्गेनिक को कंप्लीट कर लेंगे। Hydrocarbons from class 11, after that haloalkanes, alcohol, phenol, carbonyl compounds, carboxylic acid, everything, and finally nitrogen containing compounds. इस तरह से ऑर्गेनिक कंप्लीट करेंगे तो हमारा 15 क्वेश्चंस जो ऑर्गेनिक में से आते हैं, मैं एक तरह से आइडियली ये बता रहा हूं कि 33% सबका वेटेज होता है, उसके अकॉर्डिंग उसको अपन कंप्लीट करेंगे बच्चों। और लास्ट में देखिए केमिकल बॉन्डिंग फर्स्ट और केमिकल बॉन्डिंग सेकंड, और फिर पी ब्लॉक, केमिकल बॉन्डिंग और पी ब्लॉक तो आप जानते हो एकदम कॉम्बिनेशन है, तो इनको 5 और 6 वीडियोस में अपन क्या करने वाले हैं, कंप्लीट करने वाले हैं। और उसके बाद D and F block elements, और last but not least coordination compound and electrochemistry, 3 और 2 5 क्वेश्चन का कॉम्बिनेशन लास्ट 4 वीडियोस में है। तो मेरे पास पूरा प्लान है और मेरी गारंटी है कि आपके मार्क्स कैसे नहीं आते हैं। तो इन 45 डेज में लास्ट ईयर में मैंने प्रूव करके दिखाया है कि मेरे 45 वीडियोस में से 37 क्वेश्चंस आए थे और 3 क्वेश्चन नॉर्मल एनसीईआरटी से थे। तो 40 क्वेश्चंस आपने बहुत अच्छे से किए थे, उसके लिए बहुत सारे रिव्यूज स्टूडेंट्स के आपने देखे होंगे। मेरे टॉपर्स जो थे साई राज, उसके रिव्यू है, प्लस और रिव्यू आपने बहुत सारे देखे हैं, देख लीजिए आप। तो देखिए बच्चों, यहां पर मैं मेरे ओल्ड स्टूडेंट्स के लव को thank you बोलना चाहूंगा, उनके अफेक्शन के लिए और उनके जो कमेंट्स आए उसके लिए। प्लस मैं इनको एक बार और कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहूंगा। देखिए neet मोस्ट वांटेड के स्टूडेंट साईराज, जिन्होंने टॉप किया था वन फिफ्टी थर्ड रैंक, देखिए neet में वन फिफ्टी थर्ड रैंक, और उसके बाद 238, 662, 732, और इस तरह से बहुत सारे स्टूडेंट, मोर देन 50 प्लस स्टूडेंट्स ने 600 से प्लस स्कोर किया था और वो सब डॉक्टर बन गए हैं, अब बनने जा रहे हैं, सॉरी। और प्लस और बहुत सारे रीजनल जो साउथ मतलब अपन जो अपने नॉर्थ ईस्ट में आता है प्लस साउथ में आते हैं, बहुत सारे ऐसे स्टेट जहां पर 550 में भी हो जाता है, तो बहुत सारे ऐसे बच्चे जिनके सिलेक्शन हुए हैं, तो उन सब बच्चों को मैं कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहता हूं और उनसे चाहता हूं कि वो और बच्चों को गाइड करे कि कैसा होगा। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, इस बार NEET most wanted chemistry बिल्कुल फ्री है आपके लिए, ठीक है ना? तो हर बच्चे के लिए फ्री है। तो बच्चों बस रेडी हो जाइए, Monday 18 Jan 11 o'clock morning YouTube के ऊपर मैं आपको welcome करूंगा और आप मेरा भी welcome करिए, ताकि अपन उस दिन से स्टार्ट करें और डॉक्टर बनने की हमारी जर्नी को हम स्टार्ट करें।